Hello guys, welcome to pharma origin 2.0। Guys, इस वीडियो में बात करेंगे Cetirizine Hydrochloride के बारे में, इसका use, dose, side effect, indication, contraindication, हर चीज़ पे बात करेंगे। गाइस, ये मेडिकल चैनल है, यहाँ पे मेडिकल से जुड़ी हर जानकारी प्रोवाइड की जाती है, सो सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, Cetirizine Hydrochloride एक allergy और allergy के कंडीशन को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है, डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। ब्रांड नेम की बात करें तो ज़ायरटेक, सेटजिन, डेक्सेट, एलरिड के नाम से आसानी से कहीं भी मिल जाती है। हो सके इस नाम से ना मिले क्योंकि एरिया के डॉक्टर हर जगह अलग रहते हैं, तो एक जैसे ब्रांड नेम नहीं मिल पाता, लेकिन जो मूल नेम होती है इसकी जेनरिक नेम वो Cetirizine ही रहता है। चलिए अब बात करते हैं इसकी यूज़ की, कहाँ कहाँ इसका यूज़ है। तो अगर किसी व्यक्ति का नाक बह रहा है, नाक बंद हो गया है या छींक आ रही है, नाक लाल है, सूख गया है, आंखों से पानी आता है, ऐसे कंडीशन को ठीक करने के लिए Cetirizine दी जाती है, डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
साथ ही साथ खुजली भी हो रही है, अगर आर्टिकारिया है, छोटे मोटे कीड़े ने काटा हो जैसे मधुमक्खी, और सूजन हो गया हो, एकदम से खुजली हो रही है, Inflammation हो गया, तो ऐसे कंडीशन में भी Cetirizine अगर आप खाएंगे तो बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। साथ ही साथ एलर्जिक अगर asthma है आपके साथ, सीजनल asthma अगर होता है तो उसमें भी बहुत ही असर करता है। साथ ही साथ किसी भी टैबलेट के साइड इफेक्ट होने पे अगर खुजली हो रही है तो भी Cetirizine ले सकते हैं, वो बहुत असर करता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो नॉर्मल कंडीशन में पाँच एम जी, दस एम जी की टैबलेट ले सकते हैं, फ़ायदा मिलेगा। और अगर कोई व्यक्ति सिक्सटी फाइव प्लस है, यानी उनकी एज पैंसठ साल के ऊपर है, तो पाँच एम जी ही लेनी चाहिए। चलिए गाइस, अब बात करते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशन, यानी कि ऐसे कौन से पेशेंट हैं जिन्हें हम Cetirizine Hydrochloride नहीं दे सकते। तो सबसे पहले आता है लीवर के पेशेंट, अगर लीवर में किन्हीं को प्रॉब्लम है तो वो Cetirizine नहीं ले सकते। दूसरी आती है प्रेगनेंसी वोमेन, अगर कोई है तो उन्हें भी प्रिस्क्राइब नहीं किया जाता, सलाह नहीं दी जाती प्रेगनेंसी वोमेन को Cetirizine खाने की। तीसरी है ब्रेस्ट फीडिंग मदर, जो बच्चों को दूध पिलाती है जो माता, उनको भी Cetirizine प्रिस्क्राइब नहीं किया जाता, रिकमेंड नहीं किया जाता। और Cetirizine प्लस अल्कोहल को कभी ना लें, इससे परेशानी बढ़ सकती है। और अगर इसके एक्शन की बात करें तो पंद्रह से साठ मिनट में ये अपना कार्य करना शुरू कर देता है। तो गाइज़, ये थी Cetirizine का इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो।